तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग चैप्टर नंबर 15 class 8 का sound ये चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों ये sound का प्रोडक्शन कैसे होता है। ओके, तो sound का प्रोडक्शन कैसे होता है देखिए दोस्तों, sound is produce due to vibrating objects, ठीक है। तो sound कैसे प्रोड्यूस होता है, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट वाइब्रेट हो रहा है ना तो दोस्तों sound प्रोड्यूस होगा, ठीक है। वाइब्रेशन मतलब देखिए ऐसी मोशन, ये, ये जो है टू एंड फ्रो मोशन है ना, इसको वाइब्रेशन बोलते हैं, ठीक है। ओके, तो कोई भी चीज़ अगर ये ऐसे वाइब्रेट हो रही है ना तो sound प्रोड्यूस होगा। एग्जाम्पल के लिए देखिए दोस्तों ट्यूनिंग फोर्क, ट्यूनिंग फोर्क अगर वाइब्रेट हो रहा है तो sound प्रोड्यूस होगा। ये ट्यूनिंग फोर्क क्या होता है दोस्तों, ये ट्यूनिंग फोर्क देखिए एक ऐसा डिवाइस होता है, लैब में आपने देखा होगा स्कूल के लैब में, ठीक है। इसके ये जो दो आर्म होते हैं इसको प्रॉन्ग्स बोलते हैं और बीच में एक डंडा होता है इसको यहाँ पर स्टेम बोलते हैं। ये स्टेम को आप पकड़ते हो और ये प्रॉन्ग्स जो है हिट करते हो, ठीक है। जब आप इसको हिट करोगे तो ये जो प्रॉन्ग्स है, देखिए ये जो प्रॉन्ग्स है ये ऐसे वाइब्रेट करेंगे, ठीक है। तो जब ये वाइब्रेट करेंगे तो sound प्रोड्यूस होगा। ओके, तो ट्यूनिंग फोर्क के जो प्रॉन्ग्स है वो वाइब्रेट होने से sound प्रोड्यूस होता है। दूसरा दोस्तों म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जैसे गिटार, तो गिटार के अंदर जब स्ट्रिंग वाइब्रेट होती है ना दोस्तों तब sound प्रोड्यूस होता है, ठीक है। आपने देखा होगा जब गिटार कोई बजाता है तो स्ट्रिंग को वाइब्रेट कर रहा होता है, ठीक है। फिर दोस्तों आपका जो स्पीकर है, ठीक है, स्पीकर नहीं रहता है छोटा, ऐसे देखिए स्पीकर होता ही है, तो ये स्पीकर के अंदर क्या वाइब्रेट हो रहा है, ये स्पीकर होता है ना ऐसे, ठीक है। तो ये स्पीकर के अंदर दोस्तों यहाँ पर जो है ना एक स्क्रीन होती है, जो स्क्रीन यहाँ पर ऐसे वाइब्रेट हो रही होती है और इस वाइब्रेशन के वजह से दोस्तों sound प्रोड्यूस होता है। ओके, तो ये बाद में हम लोग पढ़ने वाले हैं डीप में, अभी सिर्फ ध्यान में रखना है आपको दोस्तों कि sound कैसे प्रोड्यूस होता है। Sound कैसे प्रोड्यूस होता है दोस्तों, sound is produce due to vibrating objects. अगर कोई चीज़ वाइब्रेट कर रही है तो sound प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें क्या पढ़ना है, देखिए हमें यहाँ पर पढ़ना है production of sound due to vibration of tuning fork. ये जो ट्यूनिंग फोर्क है यहाँ पर, इसके वाइब्रेशन, इसके जो प्रॉन्ग्स है, ये प्रॉन्ग्स जब वाइब्रेट करते हैं तो sound कैसे प्रोड्यूस होता है, ठीक है, उसके बारे में हम लोग, हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों ये ट्यूनिंग फोर्क क्या होता है, देखिए ट्यूनिंग फोर्क मतलब एक ऐसा डिवाइस होता है ये, ओके, जिसके दो आर्म होते हैं जिसको प्रॉन्ग्स बोलते हैं हम, नीचे एक डंडा होता है इसको स्टेम बोलते हैं। इस स्टेम को पकड़ना होता है और आपको स्ट्राइक करना होता है, ठीक है। ये प्रॉन्ग्स को आपको स्ट्राइक करना होता है ऐसे। तो जब आप स्ट्राइक करते हो दोस्तों तो क्या होता है कि एक आवाज़ निकलती है, ओके, sound प्रोड्यूस होता है। तो ट्यूनिंग फोर्क के अंदर आपको क्या लिखना है, देखिए, a tuning fork is made up of two prongs and a stem. दो प्रॉन्ग्स होते हैं इसके अंदर और एक स्टेम होता है। दूसरा पॉइंट क्या ध्यान में रखना है देखिए दोस्तों, if prongs of tuning fork are struck, मतलब आपने क्या किया है, इन प्रॉन्ग्स को जो है हिट किया, स्ट्रक मतलब हिट किया, दे स्टार्ट वाइब्रेटिंग। तो ये प्रॉन्ग्स क्या होंगे दोस्तों, यहाँ पर ये प्रॉन्ग्स वाइब्रेट करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, ओके। और इस वाइब्रेशन के वजह से ये दोस्तों यहाँ पर sound प्रोड्यूस होने वाला है, ठीक है, ओके। तो अब दोस्तों ये, अ, ट्यूनिंग फोर्क के वजह से sound कैसे प्रोड्यूस होता है उसके बारे में यहाँ पर हम लोग बात करेंगे।
तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये एक ट्यूनिंग फोर्क है, ठीक है, और इस ट्यूनिंग फोर्क के वजह से sound कैसे प्रोड्यूस होता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, देखिए, production of sound due to vibration of tuning fork. Tuning fork के वजह से, अ, sound का प्रोडक्शन कैसे होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों ये ट्यूनिंग फोर्क है और इस ट्यूनिंग फोर्क के आसपास एयर प्रेजेंट है, ठीक है। तो एयर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, तो ये एयर मॉलिक्यूल्स हैं दोस्तों, यहाँ पर देखिए ये एयर मॉलिक्यूल्स हैं, ओके। ये एयर मॉलिक्यूल्स यहाँ भी प्रेजेंट है, एयर मॉलिक्यूल्स दोस्तों देखिए यहाँ पर प्रो-, प्रे-, यहाँ पर भी प्रेजेंट है, ठीक है, ओके। तो ये एयर मॉलिक्यूल्स को डिनोट करने के लिए हमने यहाँ पर स्ट्रेट लाइन निकाली है, ओके। हर तरफ एयर मॉलिक्यूल तो नहीं निकाल सकते, लेकिन ये एयर मॉलिक्यूल दिखा रही है, ये स्ट्रेट लाइन जो है एयर मॉलिक्यूल दिखा रही है, ठीक है। तो ये एक ट्यूनिंग फोर्क है और ये एयर मॉलिक्यूल्स के लिए हमने लाइन निकाली है। तो दोस्तों ये जो एयर है, इस एयर को हमने तीन रीजन में डिवाइड किया हुआ है। पहला रीजन है ए, दूसरा यहाँ का रीजन है बी और यहाँ का तीसरा रीजन है सी। ये पहला रीजन, ये दूसरा बी, ये तीसरा रीजन है, ठीक है। अब जब दोस्तों हमने स्ट्रक नहीं किया है, अ, ट्यूनिंग फोर्क को जब हमने स्ट्रक नहीं किया है तो इसकी पोजीशन ऐसी होगी और एयर मॉलिक्यूल्स की पोजीशन ऐसी होगी, ठीक है। हर तरफ उसका जो प्रेशर है एयर मॉलिक्यूल का वो सेम होगा। तो क्या लिखना है आपको दोस्तों, when tuning fork is stationary, जब ट्यूनिंग फोर्क स्टेशनरी है, अभी तक हिट नहीं किया है आपने, ठीक है, तब क्या होगा दोस्तों, then position of air molecules in region A B and C are as shown in figure, ठीक है। मतलब ए रीजन की एयर, बी रीजन की एयर और सी रीजन के जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं यहाँ पर, उनकी पोजीशन ऐसी होगी जब ये ट्यूनिंग फोर्क स्टेशनरी है तब, ठीक है। और अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो ए रीजन, बी रीजन और सी रीजन में डेंसिटी सेम है और प्रेशर भी सेम है, कम ज़्यादा नहीं है। हर तरफ डेंसिटी सेम है और प्रेशर भी हर तरफ क्या है, सेम है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या लिखना है, देखिए दोस्तों यहाँ पर ये तो मैंने बता दिया आपको, vertical lines are use to show the position of air molecules. वो वर्टिकल लाइंस हमने किस लिए, अ, दिखाई हैं, वो एयर मॉलिक्यूल्स की पोजीशन दिखाती है, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर दोस्तों जब हमने, अ, स्ट्राइक नहीं किया है अभी तक ट्यूनिंग फोर्क, तब क्या होगा, here pressure and density of all three regions A B and C are same, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो डायग्राम है, जब स्टेशनरी था ट्यूनिंग फोर्क, ठीक है, जब ट्यूनिंग फोर्क स्टेशनरी था तो ए रीजन, बी रीजन और सी रीजन का प्रेशर सेम था, डेंसिटी भी सेम थी, ठीक है। लेकिन अब जब हमने इसको स्ट्रक किया दोस्तों तो क्या होगा, देखिए जब हमने इसको स्ट्रक किया, ये जो प्रॉन्ग्स हैं ट्यूनिंग फोर्क के, इनको जब हमने स्ट्रक किया, ठीक है, तो स्ट्रक करने पर क्या होगा, ये प्रॉन्ग्स जो हैं वाइब्रेट करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है आगे, now when the prongs of tuning fork are struck they will vibrate. ये प्रॉन्ग्स क्या करेंगे, वाइब्रेट करेंगे। तो ये जब वाइब्रेट करेंगे तो इसके आसपास की जो एयर है वो भी वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगी, ठीक है, okay. So due to this air molecules around prongs will also vibrate.
ठीक है, और ये किस किस तरीके से ये एयर मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करते हैं उसके बारे में यहाँ पर हमें डिस्कशन करना है, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले जब ये ट्यूनिंग फोर्क वाइब्रेट करना स्टार्ट करेगा ना दोस्तों, तो सबसे पहले तो ये प्रॉन्ग्स दूर जाएंगे, ये ऐसे दूर जाएंगे, ऐसे ऐसे वाइब्रेट करेगा ना। तो पहली पोजीशन में क्या होगा, ये ये जो प्रॉन्ग्स है वाइब्रेट करना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहली पोजीशन में ये प्रॉन्ग्स दूर जाएंगे एक दूसरे से, ठीक है। तो जब ये दूर जाएंगे तब क्या होगा दोस्तों, देखिए तब यहाँ के जो एयर मॉलिक्यूल्स ए रीजन के थे, तो इस प्रॉन्ग की वजह से क्या होगा, ये एयर मॉलिक्यूल्स ऐसे पुश हो जाएंगे, ठीक है। ओके, ये एक दूसरे के ऐसे करीब आ जाएंगे, ठीक है। ये जो प्रॉन्ग की आर्म है इसने क्या किया है, इस एयर मॉलिक्यूल को पुश किया ना, तो पुश किया तो यहाँ के ए रीजन के जो मॉलिक्यूल्स थे वो पास पास आ जाएंगे बहुत, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है देखिए, if during vibrations prongs of tuning fork go away from each other, ठीक है, मतलब ड्यूरिंग वाइब्रेशन ये प्रॉन्ग अगर goes away from each other होते हैं, अगर एक दूसरे से दूर जाते हैं, तो क्या होगा दोस्तों, एयर आउटसाइड इट, मतलब ए रीजन के अंदर की जो एयर है वो क्या होगी दोस्तों यहाँ पर, इट्स कॉम्प्रेस्ड, ठीक है, मतलब यहाँ की जो एयर है ए रीजन के अंदर की वो कॉम्प्रेस हो जाएगी और यहाँ का प्रेशर और डेंसिटी बढ़ जाएगा। यहाँ का प्रेशर बढ़ जाएगा ना, मॉलिक्यूल्स पास पास आ गए तो डेंसिटी बढ़ गई और प्रेशर भी बढ़ गया यहाँ का, ठीक है। बी और सी अभी तक कुछ नहीं हुआ, उन, उनके मॉलिक्यूल्स जैसे थे वैसे ही रहेंगे, लेकिन ए रीजन के जो मॉलिक्यूल्स है वो पास पास आ गए, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर क्या लिखना है दोस्तों आपको, is compressed and pressure and density बोल सकते हो आप यहाँ पर, इन रीजन ए इंक्रीजेस। और ये जो रीजन है जहाँ का प्रेशर ज़्यादा होता है और डेंसिटी ज़्यादा होती है ना, इस रीजन को दोस्तों कॉम्प्रेशन बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, such high pressure region is called as compression. तो यहाँ पे दोस्तों क्या हुआ, कॉम्प्रेशन प्रोड्यूस हुआ। ओके, अब क्या होगा दोस्तों देखिए, जब प्रॉन्ग्स पहले तो स्टेशनरी थे, ठीक है, फिर क्या हुआ, वाइब्रेट करना स्टार्ट किया, तब ये, ये प्रॉन्ग्स दूर गए एक दूसरे से। जब ये प्रॉन्ग्स दूर गए तो ये रीजन ए रीजन जो है वो कॉम्प्रेशन के अंदर गया, ठीक है। अब क्या होता है दोस्तों, जब ये प्रॉन्ग्स जो है एक दूसरे के करीब आते हैं, ये ऐसे ऐसे वाइब्रेट हो रहे हैं ना, ठीक है, तो जब ये प्रॉन्ग्स एक दूसरे के करीब आते हैं तो ये कैसे दिखेगा आपको ट्यूनिंग फोर्क, देखिए ये ऐसे दिखेगा, ऐसे दिखेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है दोस्तों, in next step prongs of tuning fork come close to each other. ये जो प्रॉन्ग्स हैं ट्यूनिंग फोर्क के, ये एक दूसरे के करीब आ जाते हैं, ठीक है। तो जब ये एक दूसरे के करीब आ जाते हैं ना, तो यहाँ जो कॉम्प्रेशन था वो कॉम्प्रेशन आगे चला जाता है बी रीजन में, और यहाँ के जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं ना दोस्तों, यहाँ के एयर मॉलिक्यूल्स, इनको जगह मिल जाती है एक दूसरे से दूर जाने के लिए, तो ये एक दूसरे के दूर जाते हैं, ठीक है। ओके, तो जब यहाँ पे कॉम्प्रेशन था, जब ये ट्यूनिंग फोर्क देखिए इस पोजीशन में था, यहाँ पे कॉम्प्रेशन था, तो जब ये ट्यूनिंग फोर्क के प्रॉन्ग्स एक दूसरे के करीब आते हैं यहाँ पर, ऐसे जब करीब आते हैं ना, ये देखिए यहाँ पर, एक दूसरे के जब करीब आते हैं तो यहाँ पे जो कॉम्प्रेशन ए रीजन में था वो बी रीजन में चला जाता है, ठीक है। ये, ये ऐसे मतलब मूव होता है ना, कॉम्प्रेशन ऐसे मूव होता है। और जो ए रीजन में एक दूसरे के करीब मॉलिक्यूल्स थे ना, ये इनको जगह मिल जाती है इधर दूर जाने के लिए, ठीक है। तो क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ये एक दूसरे के से दूर जाते हैं और यहाँ का प्रेशर और, अ, डेंसिटी की जो है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो ये जो रीजन है जहाँ पे प्रेशर गिरा है और डेंसिटी भी गिरी है, मतलब प्रेशर भी कम हुआ है और डेंसिटी भी कम हुई है, इस रीजन को रेयरफैक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो आपको लिखना कैसे देखिए ये, so in this condition, in this condition मतलब ये कंडीशन में देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये कंडीशन में, इन दिस कंडीशन, ये कंडीशन में क्या होता है दोस्तों देखिए, air molecules near the prongs get more space to move away from each other. मतलब ये जो एयर मॉलिक्यूल्स थे यहाँ पर, इन एयर मॉलिक्यूल्स को अब जगह मिल जाती है, प्रॉन्ग्स को, प्रॉन्ग्स के इधर मूव होने की वजह से यहाँ पर जगह मिल जाती है, तो ये एक दूसरे से दूर भागते हैं यहाँ के एयर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। और क्या होता है देखिए यहाँ पर, as a result pressure and density in this region decreases, मतलब वहाँ की प्रेशर और डेंसिटी क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। और वो जो रीजन है जहाँ का प्रेशर और डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है, उस रीजन को क्या बोलते हैं दोस्तों, देखिए उस रीजन को बोलते हैं रेयरफैक्शन, ठीक है, okay. Now region A is in rarefaction state and compression has travelled in region B, ठीक है। तो क्या होता है, जब ये पोजीशन में होता है ट्यूनिंग फोर्क, तब ए रीजन में क्या होता है रेयरफैक्शन, और कॉम्प्रेशन यहाँ पे जो था वो बी यहाँ पे ट्रैवल किया, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों जब ये, अ, प्रॉन्ग्स वाइब्रेट करते रहते हैं ऐसे, ठीक है, तो सक्सेसिव क्या होता है, ये ऐसे करने पर कॉम्प्रेशन प्रोड्यूस होगा, ऐसे करने पर rarefaction, compression rarefaction, compression rarefaction, ठीक है, ओके। तो ऐसे ये compression rarefaction, compression rarefaction हवा में ट्रैवल करता है, ठीक है, ओके। तो आपको क्या लिखना है देखिए यहाँ पर, in this way when prongs are vibrated compression and rarefactions are produced in the air. ये कॉम्प्रेशन और रेयरफैक्शन प्रोड्यूस होने का सिलसिला चलता रहता है, ठीक है, ओके। अब क्या बोलोगे आ-, आगे आप, this is called as sound wave. तो ये जो compression rarefaction, compression rarefaction travel कर रहा है ना, इसी को sound वेव बोलते हैं, okay. So when this sound wave reach our ear, तो ये sound वेव जब हमारे कानों तक पहुँचती है ना, तो हमारे कान के अंदर एक ईयर ड्रम होता है और वो ईयर ड्रम वाइब्रेट होता है और हमें आवाज़ सुनाई देती है, ठीक है।
तो जब ये sound वेव ट्रैवल करती है ना दोस्तों तो ये ऐसी दिखती है। देखिए when sound wave is travelling it will look like following figure. ये देखिए यहाँ पर रीजन क्या है, मॉलिक्यूल के बीच में का जो डिस्टेंस है वो कम है, मतलब यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा है, डेंसिटी ज़्यादा है, तो इसको कॉम्प्रेशन बोलेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे प्रेशर और डेंसिटी कम है तो इसको रेयरफैक्शन बोलेंगे। फिर compression rarefaction, compression rarefaction, ऐसे ये sound वेव ट्रैवल करती है, ठीक है। अब अगर दोस्तों ये कॉम्प्रेशन और रेयरफैक्शन की अगर आप यहाँ पर डायग्राम निकालोगे, मतलब डायग्राम मतलब क्या निकालना है आपको, प्रेशर का ग्राफ निकालना है, प्रेशर या डेंसिटी का ग्राफ निकालना है, तो आपको कैसा ग्राफ मिलेगा देखिए। If we draw the graph of pressure या डेंसिटी का ग्राफ निकालना है आपको, ठीक है, okay, of sound wave, the graph will be as shown in below. तो अगर दोस्तों आप यहाँ पर ग्राफ निकालोगे, ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, ओके। तो वाई एक्सिस पर आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देखिए प्रेशर, यहाँ पर आपको क्या करना है, प्रेशर या डेंसिटी लेना है वाई एक्सिस पर, ठीक है, और एक्स एक्सिस पर यहाँ पर ये sound वेव दिखाएंगे हम लोग। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कॉम्प्रेशन है, कॉम्प्रेशन है मतलब प्रेशर क्या होगा यहाँ पर ज़्यादा, ठीक है, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ओके। तो यहाँ पे जो है प्रेशर ज़्यादा है, प्रेशर बढ़ गया, धीरे धीरे ये प्रेशर कम हो रहा है, और यहाँ पे देखिए दोस्तों मिनिमम प्रेशर है, ठीक है। तो ये प्रेशर क्या होगा दोस्तों, यहाँ धीरे धीरे कम हो जाएगा और यहाँ पे जो है मिनिमम प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। तो ये ग्राफ कुछ ऐसे दिखेगा आपको, ओके। फिर यहाँ से यहाँ तक फिर से दोस्तों धीरे धीरे प्रेशर बढ़ रहा है और यहाँ पे मैक्सिमम प्रेशर आ रहा है, ठीक है, ओके। तो यहाँ से फिर से प्रेशर धीरे धीरे बढ़ेगा और ये यहाँ पे मैक्सिमम प्रेशर आ रहा है, इसको कंप्रेशन बोलते हैं, ठीक है, ओके। फिर से दोस्तों धीरे धीरे प्रेशर कम हो रहा है, यहाँ पे मिनिमम प्रेशर है, तो फिर से धीरे धीरे प्रेशर कम हो रहा है, यहाँ पे मिनिमम प्रेशर है। फिर यहाँ से दोस्तों देखिए प्रेशर बढ़ रहा है, यहाँ पे मैक्सिमम प्रेशर है, तो ये प्रेशर का जो ग्राफ है ये आपको कुछ ऐसे वेव की तरह दिखेगा, ठीक है। और इस वेव में दोस्तों देखिए यहाँ पर ये ऊपर वाला जो रीजन है उसको कंप्रेशन बोलेंगे, नीचे वाला जो रीजन है उसको रेयरफैक्शन बोलेंगे। तो ये sound वेव का प्रेशर का जो ग्राफ है वो हम ऐसे दिखाते हैं, ठीक है। ऊपर का compression rarefaction, compression rarefaction. Actual ये जो, अ, sound वेव है ये ऐसी दिखेगी, लेकिन उसका ग्राफ जो है वो ऐसे दिखेगा आपको, ठीक है, ओके। तो दोस्तों ट्यूनिंग फोर्क जो है, ट्यूनिंग फोर्क के वजह से जो sound वेव प्रोड्यूस हो रही है ना, वो कुछ इस तरीके से प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वीडियो खत्म होता है दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम लोग फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और वीडियोज़ को शेयर करिए।